UTTAR PRADESH के विधानसभा चुनाव का आगाज हो चुका है। भारतीय जनता पार्टी की तरफ से भी आज पहले और दूसरे चरण के लिए 107 कैंडिडेट घोषित किए जा चुके हैं। बीएसपी ने भी अपने कैंडिडेट घोषित किए हैं और समाजवादी पार्टी आरएलडी अलायंस ने भी घोषित किए हैं। क्या समीकरण बन रहे हैं वो समझना बहुत जरूरी है। हमारे साथ Brajesh Pathak हैं जो कि UTTAR PRADESH सरकार में मंत्री हैं। बीजेपी ने 107 कैंडिडेट घोषित आज कर दिए हैं। 20 विधायकों के टिकट काटे गए हैं जो कि एक्सपेक्टेड था कि बहुत से नॉन परफॉर्मेंस जो होंगे उनका टिकट काटा जाएगा। क्या आपको लगता है कि जो आकलन किया गया उसके हिसाब से ये सही होगा, जीत के आएंगे मैक्सिमम लोग?
भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व ने जो भी उम्मीदवार दिए हैं बहुत ही बेहतर हैं और आप देखेंगे जब परिणाम आएगा 10 मार्च को, ये सभी उम्मीदवार भारी बहुमत से जीत करके आएंगे।
ये जो 20 टिकट काट दी गए विधायकों के बड़ी संख्या में, अभी तो केवल पहला और दूसरा चरण है, अभी इसके बाद 5 और चरण है, तो ये तो संख्या बड़ी हो जाएगी, काफी बड़ी हो जाएगी जिनके टिकट काटे जाए।
ये अब फैसला UTTAR PRADESH की जनता के हित में, पार्टी हित में बेहतर से बेहतर उम्मीदवार हम लोगों ने दिए हैं और आप देखेंगे कि मैं फिर दोहरा रहा हूं, प्रचंड लहर भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में चल रही है।
अच्छा, दो और बिल्कुल नई चीज हुई है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को गोरखपुर सदर से चुनाव लड़ाया जाएगा। Deputy CM doctor Dinesh Sharma, doctor Keshav Prasad Maurya हैं, उनको सिराथू से लड़ाया जाएगा। तो ये बिल्कुल नई चीज है। विधान परिषद से अब उनको साबित करना है जनता के बीच में।
पूरे प्रदेश की जनता ने इसे स्वागत किया। मैं देख रहा था अभी सोशल मीडिया पे और जनता ने बहुत निर्णय को सराहा है।
आप चाह रहे हैं कि जो, जो लोग हैं अभी दूसरे विधान परिषद में उनको भी चुनाव आके लड़ना चाहिए।
चलिए, केंद्रीय नेतृत्व का सब्जेक्ट है, लेकिन UTTAR PRADESH की जनता के आशीर्वाद से भारतीय जनता पार्टी के सभी प्रत्याशी जीत करके आएंगे।
अभी कुछ देर पहले अखिलेश यादव कह रहे थे कि अब हम किसी भाजपा, भाजपा के विधायक को अब शामिल नहीं कराएंगे।
उनकी जो बयानबाजी है वो उन पर ही भारी पड़ेगी। भारतीय जनता पार्टी शुचिता के साथ अपने कार्यकर्ताओं के बलबूते 5 साल में जो हमने काम किए हैं आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के आशीर्वाद से जनता के बीच में जाएंगे और परिणाम भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में आएगा।
अच्छा, एक सवाल और, ये कहा जा रहा है कि बीजेपी की जो सोशल इंजीनियरिंग 2014 में शुरू हुई थी, एक प्लेटफॉर्म पे तमाम दलों के नेता आ गए थे, तमाम जातियों के जो नेता आ गए थे, इस बार समाजवादी पार्टी में इकट्ठा हो रहे हैं वो।
इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। भारतीय जनता पार्टी एक ऐसा उपवन है जहां सभी प्रकार के फूल हैं, पुष्प हैं और एक ऐसा गुलदस्ता आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने तैयार किया है जो सबका साथ, सबका विश्वास, सबका विकास के नारे को लेकर आगे बढ़ रहा है और भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में प्रचंड बहुमत के साथ सरकार बनने जा रही है। 10 मार्च को जब परिणाम आएगा तो आपको हम लोग बुला करके पार्टी देंगे और UTTAR PRADESH की जनता की तरफ से आभार प्रकट करेंगे।
एक और पार्टी समाजवादी पार्टी, उसका भी यही दावा है कि बहुत जबरदस्त।
देखिए, 2014 में, 17 में, 19 में बुरी तरह से परास्त हो चुके हैं। उनका प्रदेश में अपने बलबूते कुछ नहीं, वो 2-3-4 लोगों को जोड़ लेने से चाहते हैं कि परीक्षा में पास हो जाएंगे, जो संभव नहीं है।
बसपा अध्यक्ष मायावती ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने भी आज पहले चरण के कैंडिडेट घोषित किए हैं। हमने देखा कि 30% मुस्लिम कैंडिडेट उसमें लाए गए हैं। क्या आपको लग रहा है, क्या गणित होगी इसके पीछे?
अच्छा है, बहन जी राष्ट्रीय नेता हैं और उन्होंने भी इस लोकतंत्र के महापर्व में अच्छे से अच्छे उम्मीदवार दिए होंगे। अच्छा है।
बीजेपी का क्या आकलन आप देख रहे हैं? आप तो बहुत जगह घूम के आ रहे हैं।
भारतीय जनता पार्टी की, की लहर चल रही है गांव में, जो गरीब लोग हैं, जो सर्व समाज के लोग हैं, आदरणीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को आभार प्रकट कर रहे हैं। उनको निःशुल्क मकान मिला है, निःशुल्क शौचालय मिला है, निःशुल्क बिजली का कनेक्शन लगा है, गैस कनेक्शन निःशुल्क मिला है, उनको पाँच लाख तक का निःशुल्क इलाज मिला है, उनको छः हज़ार रुपया उनके खाते में आ रहा है किसान सम्मान निधि का। सैकड़ों योजनाएं भारतीय जनता पार्टी की सरकारों ने दी हैं और जनता का आशीर्वाद भाजपा के सभी प्रत्याशियों को मिल रहा है।
चलिए, बहुत धन्यवाद हमसे बात करने के लिए। तो Brajesh Pathak जी थे और उनका ये कहना है कि बीजेपी के पक्ष में लहर है क्योंकि कई जगहों से ये होके आए हैं और इस बीच में जो टिकट घोषित हुए हैं, जिनमें कई लोगों के टिकट काटे गए हैं, कुछ नए लोगों को जोड़ा गया है, इन तमाम चीज़ों को उनका कहना है कि केंद्रीय आला कमान की तरफ से बहुत सोच विचार करके स्थानीय परिस्थितियों को देख करके टिकट घोषित किए गए हैं। कैमरामैन दुर्गेश के साथ अभिषेक पांडे, Bharat Samachar, लखनऊ।